दुपा दुपाओ, आजाओ ए चम्पी च्यागी रोशनी इसका मतलब है आया कोई चल्लोक में बिना चल्परी क्या आग जाके चल्पी है रोशनी कहाँ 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 आई जहाँ जहाँ कहाँ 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 लुपाँ कहाँ यहां इस पौदे के अलावा और कुछ नहीं है आरपारपरी है नहीं लेकिन था जरूर तबी तो कर रही थी यह रोशनी किसी के यहां पर होने का इशारा हाँ कोई था जरूर हाँ यह रोशनी गलत नहीं हो सकती लगता है कोई तितली या पक्षी गलती से छलो के अंदर गया है है हाँ जो भी हो हमें और सतर्क रहना पड़ेगा हाँ हाँ तो बढ़ा तो और सुरक्षा जी जो लंबी दिवारे बिछा दो जाल क्यों भी आग या पालविर तो कर देगा हमारा बुरा हाल आखिर प्रजा का ख्याल रखना है एक प्रधान का परम करता हुआ है ना परियो परियो छोड़के गए अकेला अपने प्रधान को यहां अकेले छोड़ूंगा नहीं मैं तुम्हें एक है कौन नहीं छोड़ूंगा तुखे अच्छा हुआ कि मैं सही समय पर भटका दी परी की शक्ती की मदद से सबको पौधा दिखने लगा और अब मुझे सतर्क रहना होगा चुकि सारी परिया सावधान हो गई और इससे खत्रा और भी बढ़ गया है इस जंगल में तो आग लगी है अब मैं आगे कैसे जाओ इस पर पर आग लगी है फिर पर इसके पते हारे क्यों है यह आग नहीं बलकि एक छल है भगवान जी आप हमारे दादा जी और उनके हड़ियां की रक्षा करना हाँ भगवान जी सिर्फ आज के दिन सिर्फ आज के दिन दादा जी के हड़ियों को लोही की बना दो देरुमत मानम है बापु जी को कुछ भी नहीं होगा आखिर उन्होंने मेरा स्टॉंग बनाने वाला टॉनिक जुपी आए बलकि मैं तो कहता हूँ कि यह कहो कि भगवान जी आज उस कर्ट आइंगल को दादा जी से बचा ले बापु जी बापु जी बापु जी बापु जी मैं मैं छियर नहीं कर रहां है ढून रहा हूं। पापु जी तुमने देखा पापु जी को कहीं? हाँ! सुबह चाय पीते हुए देखा द०ू कि अरे चाय पिते हुए नहीं, उसके बात देखा है क्या? हां कहां वहां अकबर पढ़ते हुए बच्चों मैं पूछ रहा हूं अभी थोड़ी देर पहले बापो जी को देखा है तुमने थोड़ी देर पहले नहीं अभी तो नहीं देखा पापा वह अभे मैश के तयारी कर रहे होंगे हां अरे हां नहीं मैश के बापो जी तो कमरे मे नहीं है थोड़ी देर में शुरू होने वाली फाइट से डर कर भाग तो नहीं गए नहीं मेरत दादा जी नहीं भाग सकते हैं वो दादा जी भागते हैं तो उनकी सांस भूलती है ना इसे लोग चलके ही गए होंगे यार अरे पर तुम्हारे दादा जी गए कहां हां अब तो मुझे नीचे उतार दे मुझे तेरे पैसे मिल जाएंगे भाई अरे भाई साम आपने जबरदस्ती ने अपने कंदे पर क्यों उठाया हुआ है क्यों कि इनों ने हमारे तीन तरबूज तोड़ दिये ज्यादा ही लेगा तो बच्चे हुए तीन भी तूट जाएं अरे बाई क्या ताकत है एक बार में तीनों तरबूज तोड़ दिये अरे मैने नहीं वो मैनेजर के पहलवानों ने तोड़े अरे मैं तो इस पाइट से बचने के लिए कर्ट एंगल के मैनेजर को मिलने गया था मैंने उससे का कि भाई ये शक्ति वर्धक काड़ा पिके मुझे इतनी शक्ति आ गई थी कि मैंने कर्ट एंगल को चैलेंग दे दिया अच्छा तो पीके मेरा महाशक्ति शाली इंदन वे थे दादा जी तयार खुष्टी करने के लिए लेकिन भाई पुड़ नीचे ले ने इनके साथ बात करनी है तो मैंने कहा जिए बाई अब मुझे में वो शक्ति वर्धक काड़े की शक्ति नहीं रही तो मैं नहीं लड़सकता और मैं तुम्हारे पैसे भी नहीं दे सकता तो उसके पहलवानों ने उखा कर मुझे बाहर तेख दिया और जाके मैं इसके तर्मुच के उपर गीरा और तर्वू तूट गए अच्छा अच्छा तर यह इस तरीके से ऐसे हुआ यह अच्छा क्यों अरे आपके पिताजी को यहां तक उठाकर लाया हूं उसका एक्स्टा चार्ज भी तो लगेगा ना बाई सब थोड़े ज्यादा है थोड़े कम कीजिए ना देखिए हमारे पचास किलो के बापु जी तो पचास रुपे रखी ना यह ली महीं डे दिछे ना बाक मेरे बापु जाए अब जाए एब लोगं अब क्या होगा वो करठ हैंगल सो किलो का मैं पचास किलो वो कारठ हैंगल मेरी हडीयों का चूर्मा बना देगा चुमा बापु जी आपको लड़ने की जरूरत नहीं है मैं पैसो का इंदिजाम करता हूं नाहिस बेटा यह लाक रुपे बहुत बड़ी रखम होती है बापु जी आपनों के सामने बहुत च्छोटी रखम होती है नाहिस बेटा वो लोग बीना पैसे लिए मान गये तो ठीक है वरना मैं लड़ूंगा अरे वापरे लड़ेंगे कैसे दादाजी कुष्टी उस हैवान? मतलक पहलवान से अब दाजी लेकिन उससे पहले पी ली जी शक्ति ये बढ़ाने वाल इंधन को ये दूर रहा किस शक्ती है वर्दक काड़े को? अरे है नहीं है काड़ा, इससे मढगाईगी आपकी शक्ती अरे इससे ताकत नहीं, उल्टा मुसीबत बढ़ती है इसको पीने के बाद सब उल्टा ही होता है देख, इसको हाथ मिलेने के बाद तेरी भाषा भी उल्टी होगे अमरूत लाल जी हम आपको लेने आए हैं, मैच का समय शुरू हो गया है छलपरी, हमने प्रित्विलों के बच्चों के द्वारा उनके घर गंदे करवा दिये है उन्होंने अपने कपड़े और किताबे सब्जे के फैला दिये मेरी वज़े से बच्चे अपने माता, पिता और शिक्चकों की बात नहीं सुन रहे हैं बलकि उन्हें और परिशान कर रहे हैं हमने बच्चों से मिठाई की दुकाने पूरी तरह से खाली करवा दिये मैंने बच्चों के सारे खिलोने तुडवा दिये अब उनके पास धेलने के लिए कुछ नहीं बचा बस बच्चों से ये छोटी-छोटी शैतानिया करवा कर क्या फायदा करवाना ही है अगर तो कुछ ऐसा करवाओ जिसे देखकर बाल वीर तड़ा पुठे कुछ ऐसा करो कि उन बच्चों में अच्चाई और सच्चाई का एक अंच भी ना बचे समझे समझ तो तुम नहीं रही हो चलपड़ी कि बुराई के हाथ चाहे जितने भी लंबे हो जाए लेकिन अच्चाई को कभी नहीं चूश सकते बच्चाई इसे जिःकर भी नहीं को कि उनकाई एकि जिएरीग और Scripture आप दगड़ूम दगड़ूम धगड़ूम जनपरी नटकटपरी होच में आ रही है लगता है समाप तोरा है इसका सम्मोन देख रहा है मुझे भी कर रही क्या आप इंतजार हलकट परी के वार का है मिली पहली बार जीत हो लेकिन अगर आ गई सारी परिया होश में तो हाथ में लगेगी हमारे फिर से हार ने ने इसलिए लाता हूं में जल्दी से आपके वशिकरन बासुरी तब तुम्हार समोहन भी तोटेगा और वशिकरन बासुरी भी छळ परी क्योंकि जैसे इतबा ताबा वश् defensive अपने हाथ में लेगा मैं उस से बासुरी चछेलूँ बापुजी कहीं नहीं जाएंगे हाँ गाद ही कहीं नहीं जाएंगे बापूजी में जयेंगे मेरा मतलब किया अपने ने संने आ कान खुल कर सुन लो आप घूचि को यह कर नहीं जा सकते ठीक है नहीं लेकर गजाता उन्हें बस मेरे एक लाक रूपे दे दीजिए पापा महेश पैसे दिये यह विस और पे एडवांस और बागी का पैसा आसान किस्तों में चुका दूँए अरे बैंक नहीं टैंक हूँ मैं इसके आगे जो भी आता है उड़ जाता है यह तो मुझे पैसे दो या मेरे साथ चलिए देखो आप इन्हें आपके साथ जबर जैसे नहीं लेकर जा सकते हाँ हाँ ले जाए प्यार से अरे ललू मेरा मतलब कि सोचिए भी मत ऐसे कि आप ले जा सकते ही ने प्यार से और अगर आपको कर्ट एंगल से किसी को लडवाना ही है तो उसके किसी हम को इसे लडवाई है ऐसे बुजर्व से लडवाना क्या अच्छी बात है बड़ाबर हाँ हाँ अगर लड़ाई करनी है तो मोटब इसे लड़ाई करो हाँ नहीं मुझे पता था यही ओने वाला है यहाँ इसी लिए मैं मेरे साथ इन्हें लेके आया हूँ बोडिगार्ड्स इन्हें लेके आया हूँ हमरुतलाज जी यहाँ आईये तो बोलिए हैड्स या टेल हैड या टेल अरे या हैड या टेल अच्छा मतलब आप टॉस करोगे मैं हेड बोलूगा और जीट जाऊँगा तो कुस्ती का मुकबला केंसल हाँ नहीं नहीं फिर हेड्स या टेल्स का क्या मतलब अमरुतलाज तो जाएंगे ही हमारे साथ बस तेल आया तो पहले पैर जाएगा बोरी में फिर सर जाएगा और अगर हेड आया तो तो फिर सर जाएगा पहले पोरी में फिर पैर तो बोले हेड़ या टेल हेड़ पैर दी मुझा पैर जाएगा नो टेल डोंट टेल डोंट टेल मी इसको सीधा उठा और बोरी में दालो अब तो है एक ही उपाए बचाने का दादाजी को किसी भी तरब पढ़ेगा पिलाना उन्हें ये महाशक्ति चाले इंदन पर कैसे कैसे जल्दी से लेता हूं मैं ये बशीकरम बासुरी इसलिए कहती हूं जो भी करो सोच समझ के करो तौबा तौबा चल परी के गीतों को बजाने वाली वशीकरम बासुरी को पाना इतना असान नहीं है इसलिए मेरे सिवाई जो भी इस बासुरी को हाथ लगाएगा उसके साथ भी पही होगा जो तुम्हारे साथ हुआ चल चल लल…कः चल लल ले, चल चल ल दड़क दूंग दड़क दूंग दड़क दूंग वाँ वाँ चल परी जवाब नहीं आपका क्या सुरक्षा तोज बनाया आपने इसे तो बालवीर भेदी नहीं सकता क्या सकता दो बनाया आपक दूंग पुर्ण बनाया आपका क्या स्वराद्सक्त्प्षा थे भाँ नहीं सकता दूंग दूंग दोत्यां दूंग क्या स्वर्ण परी एसे दो अचिट वाँ रड़क दूंग नत्खटपरी बोलो बुराई की जै हो बुराई की जै हो बुराई की जै हो नत्खटपरी शल्परी तुमने खुद अपने बुरे इरादों को खतम करने का रास्ता मुझे बता दिया है बस मेरी मंजिल मेरे सामने है मुझे उस तक पहुशने का रास्ता ढूढना है अगर अगर कैसे जाओ उस बासुरी तक कैसे मिल गया मुझे अपनी मंजिल तक पहुशने का रास्ता जल्परी पंक बने थी और मैं उस पत्ते के साहरे इस सुरक्षा कवच को भेद के अंदर जाओ पहुशने है